कैसे हैं आप सब आज हम इस वीडियो लिक्चर के अंदर हम अपना Microsoft Office का MS Excel वो स्टार्ट लेंगे प्रिविएस वीडियो के अंदर हमने MS Word पूरा कम्टीट किया था इसके अंदर हमें क्विक रिव्यू लेंगे MS Excel का ठीक है Microsoft Excel का तो without wasting your much time, let us start with MS Excel. Students, MS Excel क्या होता है? Basically, ये भी एक हमारी spreadsheet application है. Microsoft Excel और Word में क्या difference है? कि Excel के अंदर भी हम data को manipulate कर सकते हैं, that means changes कर सकते हैं, data को store कर सकते हैं, data को organize कर सकते हैं लेकिन इसके अंदर थोड़े से advanced features है as compared with Word. इसके अंदर हम अपना various formulas का use कर सकते हैं Apart from formulas, we can apply queries. ठीक है? Students, हम ये advanced Excel नहीं करेंगे, हम सिरफ आपको जो आपका hospital management के अंदर basic Excel है जो syllabus में हैं वो discuss करेंगे अगर आप advanced Excel करते हैं तो उसके अंदर हमारी queries वगरा लगती हैं, बड़े सारे मतलब conditions हम खुद frame कर सकते हैं अपने accordingly जो भी data है हमारे पास और उनके basis पर अपना जो काम है बहुत जादा easy कर सकते हैं इसके अंदर basically यह देखिए कि हमारे पास हम calculations कर सकते हैं, graphic tools का इस्तेमाल करके पाइवर टेबल्स भी बना सकते हैं suppose मेरे पास पाइवर टेबल्स क्या होते हैं जैसे यह data given है तो data के पाइवर टेबल और simple tables में देखो क्या फरक है पाइवर टेबल्स के अंदर क्या होता है कि आपना साथ में ही जैसे जैसे suppose उसके साथ ने एक टेबल बनता है पाइवर टेबल सपोज पाइवर टेबल पे आपने अपना जो भी data है वो टाइप किया सपोज अब आपको यह वाली जो column है इसका data बदलना है तो आप जैसे ज पाइड अप्लिकेशन है इस प्रेडशीट की यह कोई किसके फीचर है फटाफट से एक्सल के फीचर करते हैं एक्सल क्या काम करता है इत अलावस थी और्गनाइजेशन आपके डाटा को और्गनाइजेशन टेबलर फॉर्म में लिखने का सर्च का या आपको जो भी अगर आपको एक्स्प्लोर करना है डाटा हम एक्सल के अंदर पूरे-पूरे कॉलेज के बच्चों का डाटा बना देते हैं स्कूल के बच्चों का डाटा सपोज आपको एक पर्टिकुलर बच्चे के फादर का नेम सर्च आउट करना है तो आप क्वेरीज बगारा लगाकर बह सकते हैं, हम अपने चार्ज को जिसे शैडो इंग हो गया, ट्रांसपेरेंशी वगयरा हो गया, डाटा को यह तो बहुत जादा easy कर देता है हमारे काम को, हम डाटा को filter कर सकते हैं, हम डाटा को store कर सकते हैं, formatting of spreadsheet allows changing the font color and font style, जब भी हमने अपनी spreadsheet के अंदर किसी भी प्रकार की formatting करनी है तो उसके साथ अपनी font colors मतलब जो भी हमने चीज टाइप की हुई है उसके color उसके font style वगएरा को क्या कर सकते है चेंज कर सकते है Next is Functional Library consists of various functions like financial, logical, math and trigonometry इसके अंदर एक proper functional library है जिसके अंदर बहुत सारे functions होते है जैसे वो financial functions होगे logical, math, trigonometry वगएरा के formulas होते है जिनको हम use कर सकते है Based on the values entered in different cells in the spreadsheets formulas can be defined which can be automatically perform the calculations मतलब जो भी हमने values different cells के अंदर enter की है spreadsheets के अंदर छीक है formulas वगएरा क्या कर सकते है properly जो भी हमने different cells के अंदर data enter किया है हम different formulas का use करके अपनी calculations को perform कर सकते है suppose आपके पास data है जैसे ही आपने data बनाया राम, कित, शाम ठीक है, ये दो बच्चे है इसके 20 marks है, इसके भी 20 marks है अब आपको इनका क्या करना है total करना है तो student आप क्या कर सकते हो sum का formula लगा सकते जैसे is equals to आप जैसे ही sum लिखेंगे ना और फिर इसको और इसको select कर देना और enter दबा देना, automatically 40 आदेगा और आपने ये तो suppose इनके math के marks है इसी तरह से sst के marks, science के marks फिर आप यहाँ पर जो data आएगा ना इसको नीचे तक drag कर देना automatically सभी subjects के वो number क्या कर देगा, total कर देगा next is application of excel application क्या क्या है excel की to manage the results of data record मतलब क्या क्या काम करता है excel to manage the name list of data record, मतलब की जो भी data है उसकी name list वगएरा को manage करता है mathematical calculation आप easily perform कर सकते हैं, आप inventory को manage कर सकते हैं, आप अपने forms वगएरा create या consolidate भी कर सकते हैं, जैसे आपने कहीं data कहीं और लिखा है suppose आपने कहीं जैसे आपने access से export करनी है फाइल ठीक है, export करके आप उसको excel में अगर लेकर आते हैं और फिर उसको क्या कर सकते हैं, consolidate कर सकते हैं, और various analytical tools का इस्तेमाल करके आप क्या कर सकते हैं excel को excel के फाइदे उठा सकते हैं जैस देखिए overview क्या है excel का वो देखिए workbook, अब देखिए मैं जो main main points excel के वो आपको इस video के अंदर कोशिश करूँगी कि हम complete कर लें ताकि आपको basic knowledge excel की मिल सके, अब suppose पहले हम बात करते हैं workbook की, workbook क्या होती है जिसके अंदर बहुत सारी क्या होती है sheets होती है, students यहां पर देखिए यह जो last corner है ठीक है, यह देखिए यह जो last corner है जिसके उपर यह table सा भी आ रहा है, इसके आगे देखिए तो लिखा होगा sheet 1, sheet 2, sheet 3 जो इनका combination होता है तो यह क्या कहलाती है workbook, workbook का क्या मतलब है कि कितनी number of work sheets है worksheet होती है जैसे यह वाली होगी, यह आपकी क्या है worksheet है, students यह क्या है आपकी worksheet, worksheet के अंदर क्या होते है, rows and columns होते है, यह आपकी, इदर horizontal rows है, ठीक है, यह आपकी rows है, और यह आपके क्या होते है columns होते है आप total excel के अंदर एक worksheet के अंदर कितने columns और कितनी rows होती है, students यह काफी बार कई competitive exams में भी आपको देखने का question मिला होगा कि workbook के worksheet के अंदर 256 columns होते है और 65,536 rows होती है कितने columns होते हैं worksheet के अंदर 256 columns and 65,536 25,536 rows होती है ठीक है, on the worksheet intersection of row and column is called the cell students हम cell किसको कहते हैं, यह देखिए मैं थोड़ा सा इसको zoom करती हूँ, यह देखो cell क्या होता है, cell होता है यह वाला, जहां पर अगर हम cell को define करें जहां पर row and column का क्या होता है, intersection होता है, वो क्या कहलाता है जो यह highlighted है, यह क्या cell है, यह different क्या है, cells है क्योंकि यह पर देखो यह row है और यह column है, इनका intersection मिलके क्या बनाता है, आपका cell बनाता है, clear हो गया आप देखिए next is next is each cell has a specific address हर जो cell है उसका क्या है specific address होता है which is combination of numbers and letters, आप देखिए हर cell का क्या होता है, एक अपना unique address होता है बच्चे जो address बनता है किसी भी cell का, वो कैसे बनेगा, suppose जैसे यह वाला है, जहां पर यह red वाला mark किया हुआ है, इसका cell का address होगा A1, A1 का क्या मतलब है कि A column है और first row है पहले column, फिर row, clear हो mind में सोचे, इसका address क्या बनेगा, यह कौन से column में लाई कर रहा है, उपर देखिए column कौन सा E, और row कौन सी है इसकी 10, तो E 10 क्या होगा, इसका address होगा सभी cells का क्या होता है, एक अपना unique address होता है तो फटा-फट से यह वाला page recall करो क्योंकि इसमें से आपके आगे questions frame हो सकते है exam के अंदर, तो workbook क्या है workbook क्या होती है, it is the collection of many worksheets और worksheet के अंदर क्या होता है बहुत सारे rows and columns होते है एक Excel के अंदर, एक worksheet के अंदर कितने columns होते है 256 columns होते है और 65,536 rows होती है और जहां पर row and column क्या होता है intersect करता है, उसे हम क्या बोलते है, cell बोलते है और हर cell का क्या होता है एक अपना address होता है clear आप देखिए थोड़ा सा मैं आपको overview देती हूँ, किसका एक worksheet का, तो ये देखिए जो worksheet है, ठीक है on the worksheet, a rectangular box represents currently selected active cell देखिए, जो सबसे पहले जो name box होगा, name box जो होता है ये वाला, ये जो yellow color का highlighted है ये आपको क्या indicate करेगा कि आपका कौन सा cell क्या है, active है students जो ये वाली white वाली line होती है, इसको हम क्या बोलते है, formula बोलते है ये हमें indicate करता है, suppose में इस वाले column में sum का, इस वाले cell में sum का formula लगाया जैसे मैंने लिखा sigma, sorry हमेशा excel के अंदर ध्यान देना कि जो formula है वो is equals to से start होते है जैसे ही जैसे मैं formula को ही type करूँगी तो वो formula बार में automatically आता जाएगा, ठीक है उसके इलावा ये देखिए क्या है ये होती है हमारे title बार, ठीक है ये हमारा office बटन का tool होता है ये आपको मालूम ही है ये होते quick access toolbar मतलब जल्दी से हम कोई भी अपना quick access toolbar बार भी कोई हमारी ऐसी command है जो हम बार बार यूज़ करते हैं फिर ये हमारा क्या होता है ये formula बार हो गया ये name box हो गया ये हमारा क्या होता है menu बार होता है जिसके अंदर ये home tab हो गया page layout ये सारे क्या है हमारा formula बार sorry menu बार होता है ये हमारी क्या होती है vertical scrolling होती है और नीचे वाली कौनसी होती है हमारी horizontal scrolling होती है यह हमारा status bar होता है जिसके अंदर पूरा status आता है date, time वगएरा आगया कौन सी row में आप काम करें वो सारा कुछ इसके अंदर आ जाता है clear हो गया next is view of menu bar menu bar के अंदर क्या-क्या चीज़े आएंगी यह रेखिए menu bar के अंदर आएगी हमारी home tab, insert, page layout formulas, data, review and view यह सब buttons आप वो मिलेंगे ठीक है तो आप ज़रूर एक बार अपनी screen on करके check out कीजिए कि menu bar में आपको कौन-कौन सी items शो हो रही है next is insert menu suppose जो हमारा उपर जैसे अभी मैंने आपको बात की थी menu bar में home में तो students वो ही जैसे हमने word के अंदर भी किया था home tab के अंदर हमारे पास क्या-क्या चीज़े आजाती है वो ही सारे आजाते है alignments कौन-कौन सी आपको चाहिए उसके बाद वो ही वाला button जिसमें italic हो गया, bold हो गया, underline वाला हो गया, या अगर आपने कोई भी font color वगयरा change करना है ठीक है, ये सब चीज़ें आपकी किस में show हो जाती है या आपको अपना जो text है वो कैसा रखना है, इस तरह से होना चाहिए या आपने देखा है, ऐसे down में हो गया, या mid में हो गया, इस तरह से या left आपको चाहिए alignment आपको middle वाला central alignment चाहिए, justified चाहिए, ये सब कुछ किस के अंदर आता है, home tab के अंदर आता है next is insert menu insert menu में जब आप करेंगे click, तो insert menu में आ सकता है, अगर आपको कोई further row, column, worksheet या chart वगरा, ये जो भी चीज़ आपको insert करनी है, वो सब कुछ किस के अंदर आएगा, home menu के अंदर आएगा तो ये सारी चीज़े हैं, जो home menu के अंदर आएंगी, ठीक है और ये सब चीज़े students आपको ज़्यादा clear तभी होंगी जब हम क्या करेंगे, practically इनको apply करके देखेंगे, ठीक है next is view menu, view means आपने कुछ अगट देखना है ठीक है, the view menu allows you different options of viewing your work view menu क्या करता है, हमें different options हैं, अपने काम को करने के, वो बताता है आप इसमें full screen view कर सकते हैं, ठीक है so that change you can enable a full screen view that changes the view to include just the worksheet and a menu bar मतलब आफ अपनी screen का full view चेक कर सकते हैं, जिसके अंदर सिरफ या वरक्षिट आएगी और menu bar आएगा, इसके इलावा कोई भी चीज नहीं दिखेगी आप इसी option का, मतलब इसी view menu का इस्तेमाल करके अपनी screen को zoom वगरा भी कर सकते हैं ये देखें, zoom को option भी इसके अंदर आता है तो मैं comment भी दे सकते हूँ, जो ये red color का है यहां पर show हो रहा है, ये comment का है मैं भी मैंने कुछ इसके अंदर लिखके रखना है कि हाँ, ये particular cell के अंदर ये चीज है, ये जो 24 है, ये किस चीज से 24 आया मैं कुछ भी अपने accordingly specified cell को comment भी दे सकती हूँ next is formatting bar, student formatting bar में क्या होता है कि जैसे मैंने अपने cell को क्या करना है, format करना है उसको borders देने है, किस तरह के borders दे सकते हैं हम अपने various cells को border दे सकते हैं मैं को सब को border देना है, छीक है, जितने भी cells हैं सब को border देना है, ये specifically एक particular cell को देना है ये सिरफ cell के नीचे सिरफ ऐसे दो line ने आनी चाहिए या बहुत मोटी वाला जैसे ये वाला है एक thick boundary वाली में को lines क्या करनी है outer area पे देनी है तो वो मैं क्या कर सकती हूँ दे सकती हूँ उसके इलावा students alignments के option आ रहे होते हैं ये आपको मालूमी है left alignment होता है ये हमारा central alignment होता है और last one is your justified alignment तो इसके accordingly आप क्या कर सकते हो अपने data को alignments भी दे सकते हो और formatting बार में students आ रहा होगा हमारे पास जैसे spelling and grammar को चेक कर सकते हैं उसके इलावा we all know that कि आप अपने accordingly font style भी कर सकते हैं font style के अंदर को या देगा आपने Arial देना है Arial में बहुत dark color का आपका font आजाता है Calibri होता है Times New Roman होता है ये Algerian होता है इस तरह का तो ये बहुत सारे क्या है fonts के style हैं जो आप use कर सकते हैं उसके इलावा आप bold, italic या underline भी कर सकते हैं कोई भी information अपने cell के अंदर चीक है next is entering formulas Excel के अंदर क्या कर सकते हैं और किसी भी प्रकार के mathematical functions को क्या कर सकते हैं use कर सकते हैं मैंने आपको बताया ही था कि जब भी हमने कोई भी formula start करना है हम किस के साथ start करेंगे is equals to के साथ start करेंगे clear हो गया जैसे suppose में को अगर sum करना है तो is equals to ठीक है जैसी ये दो हैं ये दो cells हैं यहाँ पर इसके one दुबायरा से मैं बताती हूँ आपको देखिये ध्यान से suppose यहाँ पर one के आगे लिखा है twenty और two के आगे लिखा है thirty अब मेरे को इन दोनों cells का total करना है तो मैं इस वाले cell के अंदर पते क्या formula follow करूँगी is equals to फिर लिखेंगे हम मैं इधर लिखती हूँ is equals to फिर हम लिखेंगे sum ठीक है फिर bracket start इन दोनों को मैं क्या कर लूँगी select कर लूँगी जब मैं इनको select कर लूँगी इस तरह से show होगा जैसे देखो 27 वाले cell का देखो address मेरे को बताओ क्या है C2 फिर ऐसे करके और इसका क्या होगा C3 ठीक है फिर bracket close फिर मैं enter करूँगी तो automatically मेरे पास 50 यहां पर answer आ जाएगा ठीक है इस सरह से हम क्या करते है formulas को use करते है clear हो गया अगर subtraction का formula है to subtract this cell use the minus sign students मैं आपको ने इनके formulas बता देती हो जो basic हो गया addition हो गया subtraction हो गया division हो गया और multiplication हो गया जिसे students अगर हमने मैं आपको कुछ एक formulas बताती हो sum का मैंने बता दिया मैं आपको product का formula बताती हूँ कि product का excel के अंदर किस तरह से अगर आपको product निकालना है दो चीजों का multiply गना तो is equals to आप product लिखेंगे ठीक है और उन दोनों cells को क्या कर दो select कर दो जैसे एक है A1 में कोई चीज ठीक है फिर A5 तो वो automatically क्या कर देगा आप enter दबाएंगे तो product हो जाएगा इसी तरह से आप average निकाल सकते है चीक है या divide सपोज अगर आपको किसी चीज का remainder पता करना है कि या किसी चीज का remainder निकालना है सपोज जैसे देखिए मैं दुबारा बताती हूँ सपोज दियर इस आप है 10 है 10 को आपको divide करके देखना है किस से 3 से इसका remainder वचेगा तो remainder को किस तरह से आप find out कर सकते हैं इसके लिए हमारा जो formula लगता है is equals to mode m.o.d फिर वो जो 2 cell है जहां 10 और 3 है सपोज 10 लिखा हुआ है A1 में और 3 लिखा हुआ है A12 में ठीक है तो दोनों को क्या करेंगे जैसे आपने select करेंगे जैसे आपने select किया और फिर क्या कर देंगे enter दबा देंगे तो automatically क्या आजाएगा mode आजाएगा जो भी difference आपका निकलेगा clear हो गया तो जैसे one remainder आएगा तो automatically one आजाएगा जब तक ये चीज़े आप practically नहीं apply करेंगे तब तक ये चीज़े clear नहीं होंगी अब data को कैसे enter कर सकते हैं अगर suppose मैं को highlight करने है cells तो मैं क्या कर सकती हूँ suppose मैंने अगर कोई भी एक cell यहाँ पर इतना portion क्या कर दिया select कर दिया मुझे ये सारे का सारा और selected है मैं क्या कर दूँगी cursor को लेकर निच्छे तक drag कर दूँगी तो मैं desired area को क्या कर पाऊंगी highlight कर पाऊंगी to move the highlight area click on the border of the box and drag the box to the desired location और अगर मैं को ये highlighted जो area है इसको क्या करना है move करना है तो जो इसका जो ये black वाला border है इसको आप क्या करेंगे click करेंगे और इसको जहां पर भी आपको desired location पर लेकर जाना है वहां तक drag करके आप ले जाएंगे और आप data को sort भी कर सकते हैं students उपर हमेशा देखना menu bar के अंदर ही मतलब home tab के अंदर ही एक sort and filter का option आता है ध्यान से कभी देखना sort and filter का sort and filter का क्या मतलब है sort का मतलब है कि आपको data increasing order में रखना है या decreasing में आप सारे का सारा data क्या कहीजिए select कीजिए उपर sort में जाईए sort में suppose आपको increasing order में रखना है that means पहले सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा तो उसको select कीजिए तो फिर वो मांगेगा expansion के लिए बोलेगा तो जब आप expansion को click करेंगे तो automatically आपका data क्या हो जाएगा sort हो जाएगा उसी तरह से आप filters का use बी कर सकते हैं suppose आपके पास बहुत सारा data है आपके पास math के number है आपके पास science के numbers है आपके पास ssd के number है आपको इतना सारा data भी नहीं चाहिए आपको सिरफ math के numbers की उपर काम करना है तो आप filter में जाके filter में कह सकते हैं वहाँ पर option आएगा कि कौन-कौन से data जो आपकी worksheet है, उसके अंदर कौन-कौन सा data है, तो जो उनसा आपको चाहिए होगा, mass वाला, उसको select कर दीजिए, और जो बाकी का होगा, जो science के number होगे, English के number होगे, इनको क्या कर दीजिए, unselect कर दीजिए, automatically वहाँ पर फिल्टर लग जाएंगे, फिल्टर का ना इस तरह से, जैसे सीव नी होती, इस तरह का निशांसा बना हुआता है, आपके data के उपर, अब हम data में, सब एक्सल में भी find and replace कर सकते हैं, अगर में को कोई भी word find करना है, तो यूज़ होता है, student जल्दी से बताओ, cut के लिए, अगर कोई भी cell कट करके कहीं, पेस्ट करना है, और control प्लस V किस के लिए use होता है, paste के लिए, control प्लस C copy के लिए, control प्लस X किस के लिए होता है, cut के लिए, control प्लस V, paste के लिए, अब हम अपने चार्ट वगएरा भी रिएट कर सकते हैं, इसके अंदर भी इंजर्ट में जाकर आप क्या कर सकते हैं, चार्ट अपने चूज कर सकते हैं, सब्सक्राइब को अगर लाइन चार्ट, कॉलम चार्ट, पाई चार्ट, इस तरह के बहुत सारे चार्ट हैं, आप अपनी आप अपनी कोई भी चार्ट आपने क्या कर लिया, सबसे बहले कोई भी जो भी चार्ट आपको चाहिए, चाहिए आपने कॉलम बनाना है, चाहिए बार बनाना है, चाहिए लाइन बनाना है, हाइलाइट दी डाटा दार्ट यू विश्टू ब इंक्लूड़ और अपनी जो व कर दोगे जिसको आपने क्या करना है चार्ट की फॉर्म में शो करना है चीक है क्रिएटिंग थर्स जो स्टेप होगा थर्स टेप विल बी चेंड चार्ट ऑप्शन यह यू कन चेंज नी नेम ऑफ दी चार्ट इसके अंदर क्या कर सकते हैं चीक है उसकी चार्ट के उपर क्या आना चाहिए जैसे y-axis के उपर marks आने चाहिए x-axis के उपर subject का नेम आना चाहिए तो उसके accordingly आप क्या कर सकते हैं changes कर सकते हैं और अपनी चार्ट की location को भी choose कर सकते हैं कि कहां वो चार्ट आपका क्या हो चार्ट वहाँ पर paste हो ठीक है जैसे यह सब आ गया यहाँ पर आप ले सकते हैं अगर हम अपने example के accordingly चेक करें तो यहाँ पर आप ले सकते हैं subjects के name और यहाँ पर क्या ले सकते हैं य-axis पर subjects के marks क्लियर हो गया इस तरह से जो आपका chart है वो क्या हो जाएगा बन जाएक और work sheet पर शो हो जाएगा यह pie chart आप pie chart भी बना सकते हैं यह line chart आप line chart भी बना सकते हैं और students last जो है वो हम करेंगे प्रिंटिंग का स्टूडेंट्स वही है सेम तरीका ठीक है प्रिंटिंग के अंदर आप क्या करेंगे वही कंट्रोल प्लस पी कि कमांड देकर अपनी प्रिंट करवा लेंगे बट अगर आपको print preview देखना है तो print preview के लिए मैंने उस दिन भी आपको बताया था कि आप print preview भी क्या कर सकते हैं, check कर सकते हैं, print preview से आपको पता लग जाएगा कि आपका print होने से पहले किस तरह का view है, चीक है, यूगि जब आप print करेंगे तो कई बार हमारे cells, जो columns होते हैं, तो हमें print preview से पता लग जाएगा कि कोई चीज बाहर तो ने जारी हमारी sheet से, उसके accordingly हम data को क्या कर लेंगे, adjust कर लेंगे, clear हो गया, तो students ये था, आपका एक just overview था, जो Excel है, students बहुत जादा deep है, ये हम just एक overview ले रहे हैं, Microsoft Office के अंदर, जो भी हमारे पास softwares है, जैसे word हो गय और ये हमारा Excel हो गया, ये सिरफ overview है, अगर आप करना चाहते हैं बहुत अच्छे से, तो ये बहुत deep करने पड़ेंगे, क्योंकि Excel का भी बहुत जादा use होता है, और word का भी, तो ये सिरफ एक overview था, एक आपका base create किया गया है, इसके इलावा, Excel के अंदर बहुत कुछ है एक इ chief advising, भी थी एक चैड़ेंगे, क्युछ टो ये एक टूच ल मतलिग पर एह चाहते है, इसके और शब्पर, इसके इसके आपका y।, उसके बहुत लिएक रिए का बहुत स्बस्वाईगे, इसके रिएकाए और जाब्स्ट्वाद्टु के रिएक बहुत रिएक बहुत